हाँ जी, कैसे हो आप लोग? सब तो सब ठीक ठाक, कुशल मंगल? सब तो सब ठीक ठाक, कुशल मंगल? चलो जी, आज हम जिस चैप्टर की रिवीजन करने जा रहे हैं सीए इंटर नवंबर 2023 अटेम्प्ट, जिस चैप्टर की रिवीजन होने जा रही है उस चैप्टर का नाम है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। इस चैप्टर की एग्जाम में वेटेज कितनी है, मैं कह सकता हूं चार नंबर तक की वेटेज है, जो एग्जाम में चार नंबर तक का ये चैप्टर जो है वो पूछा जा सकता है। कितने नंबर तक का? चार नंबर का। ओके, <coughs> बट हर बार ये चैप्टर आए ये कंफर्म नहीं है, कभी आ सकता है कभी नहीं, ठीक है। तो अब जो भी आपके पास मटेरियल है, चाहे कॉपीज हैं चाहे बुक है, उसे ओपन कर लीजिएगा। जो मुझसे पढ़े हुए हैं वो आपकी कॉपीज बुक्स जो भी है वो सामने रखिएगा। एंड uh, <coughs> जो मुझसे नहीं पढ़े हुए वो अभी फिलहाल जिनसे भी पढ़े हुए हैं उनके नोट्स सामने रखिएगा। और क्लास के बाद ये जो असाइनमेंट मैं यूज कर रहा हूँ ये इस वीडियो के लिंक में आपको मिल जाएगा, तो आप वहां से देख सकते हो। ठीक हो गई थी बात? चले तो लेट अस स्टार्ट विद, हाँ जी, कवि जैन कहते हैं कि न्यू कोर्स के बारे में थोड़ा चर्चा कीजिए। अभी एक या दो दिन और लगेंगे न्यू कोर्स के बारे में पूरी डिटेल आने में, मतलब जो ट्रांजिशन वगैरह है या फिर जो जिनकी एग्जम्पशंस वगैरह वाले पॉइंट हैं वो इंस्टीट्यूट ने अभी तक क्लियर नहीं किए हैं। तो जैसे ही इंस्टीट्यूट उन पॉइंट्स को भी क्लियर कर देगा तो उसके बाद फिर मैं इंटर वालों के लिए बनाऊंगा। जैसे आज रात को ग्यारह बजे मेरा सेशन जो है वो सीए फाइनल वालों के लिए है कि सीए फाइनल वालों के लिए चर्चा करूंगा मैं कि उन्हें क्या करना चाहिए सीए फाइनल वालों, बट आपके लिए चर्चा का मुद्दा जो है वो बाद में रहेगा, एक दो दिन और रुक जाओ, सीए इंस्टीट्यूट कुछ एफएक्यूज ला रहा है। चले फिलहाल हम शुरू करते हैं memorandum of association section two clause 56। Memorandum of association की डेफिनेशन बताता है। क्या मैं कह सकता हूं ये कंपनी क्या जिंदगी का सबसे पहला डॉक्यूमेंट होता है जो कि आरओसी को फाइल होता है। यस, बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट भी कहा जाता है क्योंकि इसी में कंपनी का ऑब्जेक्ट वगैरह भी लिखा हो जाता है, कंपनी का ऑब्जेक्ट वगैरह भी लिखा होता है। आगे ये वो फंडामेंटल कंडीशन क्लेम करता है, कंटेन करता है जिनके बेसिस पे कंपनी का इनकॉर्पोरेशन होता है। लाइक इसी में लिखा होता है कंपनी का नाम क्या है, कंपनी का ऑब्जेक्ट क्या है, कंपनी की कैपिटल क्या है, ये सब, कंपनी की लायबिलिटी क्या है, ये सब कुछ यहीं पे लिखा होता है। ठीक है जी, तो पहला पैरा एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट है, मैं कहूंगा नहीं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से रेलेवेंट नहीं है। फिर आइएगा नेम क्लॉज, इंपॉर्टेंट है काफी। नेम क्लॉज, कंपनी, किसी भी कंपनी का नाम एंड होना चाहिए लिमिटेड से अगर वो पब्लिक लिमिटेड कंपनी है, और प्राइवेट लिमिटेड से अगर वो प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। बट ये रिक्वायरमेंट नहीं लगेगी अगर आप सेक्शन 8 कंपनी हो तो। सेक्शन 8 कंपनी को अपने नाम के आगे लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड लगाने की जरूरत नहीं है। ओ माय गॉड यार, ये क्या कर दिया मैंने, स्क्रीन तो ऑन ही नहीं है। हे भगवान, नालायकों, तुम भी खोए हुए हो, ये नहीं बता सकते मुझे कि सर स्क्रीन ऑन नहीं है। अरे बताओ कैसी कैसी बातें करते हैं ये लोग। स्क्रीन तो ऑन ही करना भूल गया मैं, अपनी मौज मस्ती में पढ़ाई जा रहा हूं, पढ़ाई जा रहा हूं। हाँ जी, चलो जी चलो, अब स्क्रीन दिख गई होगी अब तो। हाँ, तो नाम जो कंपनी का नाम है वो या तो लिमिटेड से एंड होगा या फिर प्राइवेट लिमिटेड से एंड होगा। लिमिटेड से एंड होगा अगर पब्लिक लिमिटेड कंपनी, और प्राइवेट लिमिटेड से एंड होगा अगर प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है। But this is not applicable on the section 8 company, यानी कि सेक्शन 8 कंपनीज अपने नाम के आगे, नाम के आगे चाहे लिमिटेड या प्राइवेट लिमिटेड यूज ना भी करें तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है, तो भी कोई फर्क नहीं पड़ता है। फिर रिजर्वेशन ऑफ नेम एमसीक्यू में एक दो बार आ चुका है ये क्वेश्चन, रिजर्वेशन ऑफ नेम। देखो जी, सबसे पहले क्या होता है, जब भी कंपनी का इनकॉर्पोरेशन होता है तो आप आरओसी के पास सबसे पहले नाम की एप्लीकेशन लेके जाते हो, नाम लेके जाते हो कि नाम हमें ये वाला नाम चाहिए। For example Chantu Bantu limited, for example Popli industries limited. जैसे ही आप नाम की एप्लीकेशन लेके जाओगे, आरओसी आपका नाम अप्रूव कर देगा और नाम अप्रूव करने के बाद 60 दिन तक आपका इंतजार करेगा। कितने दिन तक इंतजार करेगा? 60 दिन तक। अगर आप नाम अपना एग्जिस्टिंग चेंज करवाने जा रहे हो, चेंज ऑफ इट्स नेम, यानी कि एग्जिस्टिंग कंपनी अपना नाम अगर चेंज करवाने जा रही है तो फिर जो नया नाम उसने अप्रूव कराया है वो 60 दिन तक रिजर्व रखा जाएगा कि इन 60 दिन के अंदर बाकी फॉर्मेलिटीज भी कंप्लीट कर दो कंपनी। अच्छा, परंतु अगर कंपनी कोई नया नया नई नई कंपनी है, नई नई कंपनी जब नाम रखवाने जाएगी और नाम अप्रूवल लेके आएगी तो फिर उसके बाद आरओसी उस नाम को रिजर्व रखेगा 20 दिन तक कि 20 दिन के अंदर अंदर बाकी जो डॉक्यूमेंट है इनकॉर्पोरेशन से रिलेटेड वो आरओसी के पास फाइल कर दीजिए।
तो यानी कि आरओसी कंपनी का नाम रिजर्व रखेगा कब? नई कंपनी के लिए भी और एग्जिस्टिंग कंपनी के लिए भी। नई कंपनी जब इनकॉर्पोरेट होगी तो कितने दिन तक रिजर्व रखा जाएगा? 20 डेज। और एग्जिस्टिंग कंपनी जब अपना नाम चेंज करना चाहेगी तो नया नाम कितने दिन तक उसके लिए रिजर्व रखा जाएगा? 60 दिन तक। एक तो तुम हां नहीं बोलते, यहां दुखता है बड़ा, बोलो हां नालायको। चलिए, कैंसलिंग द नेम. अगर मान लीजिए कंपनी का नाम जो है वो गलत तरीके से रखा गया, मतलब नाम सही नहीं रखा गया, फॉर एग्जांपल किसी एग्जिस्टिंग कंपनी के नाम से मिलता जुलता है, या फिर नाम में जो गलत इंफॉर्मेशन दी गई है कि मतलब ऐसा कोई नाम भारत में यूज नहीं हो रहा, मतलब गलत इंफॉर्मेशन दी गई है, तो अगर तो कंपनी का इनकॉर्पोरेशन नहीं हुआ है अभी, तो आरओसी जो रिजर्व्ड नेम है उसे कैंसिल कर देगा और जिसने भी एप्लीकेशन फाइल की थी उसे 1 लाख रुपए तक की पेनल्टी लग सकती है। यानी कि ये नाम उठा के कैंसिल कर दिया जाएगा और जिसने भी एप्लीकेशन फाइल की उसको 1 लाख रुपए तक की पेनल्टी। परंतु अगर मान लीजिए कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हो चुका है, अगर कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हो चुका है तो आरओसी फिर क्या करोगे? कंपनी को डायरेक्शन दोगे कि चल बे नाम चेंज कर, और कंपनी को जैसे ही ये डायरेक्शन मिलेगी, कंपनी के पास नाम चेंज करने के लिए कितने वक्त हैं? 3 महीने, क्योंकि कंपनी का नाम किसी एग्जिस्टिंग कंपनी के नाम से मिलता जुलता है। आरओसी ने डायरेक्शन दी कंपनी को कि कंपनी कंपनी फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैंने टाटा केमिकल लिमिटेड से मिलता जुलता नाम रख दिया टाटा पेट्रोकेमिकल। अब रतन टाटा मेरे पास आए, उन्होंने कहा पोपली साहब नाम चेंज करो। <laughs> मैंने कहा जाना। उन्होंने कहा ऐसे नहीं पोपली साहब नाम चेंज करो। मैंने कहा जाओ ना। तो उन्होंने कहा पोपली साहब नाम चेंज करना पड़ेगा। मैं मैंने कहा भाई साहब ऐसा है, मैं, मैंने अगर एक बार डिसाइड कर लिया मैं अपने आप की नहीं सुनता फिर दोबारा, तो नाम तो यही रहेगा मेरा पोपली पेट्रोकेमिकल लिमिटेड। अब टाटा साहब के पास ऑप्शन क्या है कि वो आरओसी के पास जाएं और आरओसी मुझे डायरेक्शन दे कि चल पोपली नाम चेंज कर। क्या मैं आरओसी को भी कह सकता हूं अबे जाना? नहीं कह सकता, नहीं कह सकता भाई साहब, वो मेरा वो हाल करेगा जब मुझे बैठने में भी दर्द होगा, समझे। चलिए तो आगे, तो इसलिए अगर आरओसी की डायरेक्शन है तो फिर कंपनी तुम्हें 3 महीने के अंदर अंदर अपना नाम चेंज करना ही होगा। आगे दूसरी बात, अब आरओसी ये भी कह सकता है कि नाम स्ट्राइक ऑफ रख दिया जाए, मतलब आरओसी के रजिस्टर से ही नाम हटा दिया जाए, या फिर कंपनी को वाइंडिंग अप किया जा सकता है अगर कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हो चुका है गलत नाम से। तो ये अभी तक का मोस्ट इंपॉर्टेंट पैराग्राफ था कि अगर कंपनी का इनकॉर्पोरेशन गलत नाम से हो चुका है तो क्या होगा। अगली बात, नाम के लिए ही एक और चीज का ध्यान रखना है कि जो भी नाम आप मेमोरेंडम में रख रहे हो वो आइडेंटिकल, मतलब मिलता जुलता नहीं होना चाहिए। से for example Reliance Industries Limited, एक और मैंने भी नाम रख दिया रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड। अबे पागल है क्या, कैसे पता लगेगा कि अंबानी है या पोपली है? तो इसलिए आइडेंटिकल नहीं होना चाहिए और मिलता जुलता नहीं होना चाहिए ताकि पब्लिक कहीं कंफ्यूज ना हो जाए, तो इसलिए मिलता जुलता भी नहीं होना चाहिए और बिल्कुल सेम भी नहीं होना चाहिए। अच्छा, दूसरा, नाम ऐसा भी नहीं होना चाहिए जिसको यूज करना अपराध माना जाएगा। अपराध माना जाएगा, हाँ, फॉर एग्जांपल आग लगा दूंगा प्राइवेट लिमिटेड, ये क्या है? अफीम सप्लाई प्राइवेट लिमिटेड। अबे पागल है क्या?
Terrorist training private limited, ये क्या हो रहा है ये? तो ऐसा कोई भी नाम यूज नहीं होना चाहिए जो आपराधिक नाम लगे। दूसरी बात, नाम ऐसा भी नहीं होना चाहिए जो कि अनडिजायरेबल हो। अनडिजायरेबल का मतलब क्या होता है, ये देखिए यहां दिया हुआ है अनडिजायरेबल। कहता है नाम अनडिजायरेबल तब माना जाएगा जब नाम में कोई ऐसा वर्ड यूज हुआ है जिससे पता लगता है कि कंपनी या तो कनेक्टेड है या कंपनी को संरक्षण प्राप्त है। कंपनी या तो कनेक्टेड है या उसे संरक्षण प्राप्त है, किसका? सीजी का, स्टेट गवर्नमेंट का, लोकल अथॉरिटी का, या फिर किसी और अदर बॉडी का जो कि सेंट्रल गवर्नमेंट और स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आती है। फॉर एग्जांपल भारत के कपड़े प्राइवेट लिमिटेड। अबे भारत नाम आ गया ना तो ऐसा लग रहा है भारत सरकार की कंपनी है। हिंदुस्तान कपड़ा मिल लिमिटेड, ऐसा लग रहा है हिंदुस्तान की कंपनी है, तो ध्यान रखना। ठीक हो गई इतनी बात। चले, तो ऐसा कोई भी नाम नहीं आएगा क्योंकि वो नाम अनडिजायरेबल माना जाता है। और आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं, चलो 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 चलो, हाँ जी। इसके अलावा नाम में कुछ और शब्द यूज नहीं किए जाएंगे। अगर आप ऐसे शब्द यूज करना चाहते हो तो पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल ले लेना, तभी यूज कर सकते हो। For example authority, undertaking, national, union, central, republic, federal, president, राष्ट्रपति, SSI, finance corporation, like municipal, panchayat, DDA. अब क्या करना सर, इनको याद करना है ना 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 ना, इंडिया, भारत, भाई ये नाम एक बात ध्यान रखना, बस एक बार पढ़ लेना मोटा मोटा कि ऐसे नाम यूज करने से पहले सेंट्रल गवर्नमेंट की आपको अप्रूवल चाहिए और कुछ नहीं, बस इतनी सी बात ध्यान रखना। ये ऊपर वाला पैराग्राफ ध्यान रखना, इन सबको रट्टा मत लगाना, ठीक है। आगे बढ़े। फिर अगली बात एक और इंपॉर्टेंट है, अगर नाम में कुछ ऐसे शब्द आ रहे हैं जो कि किसी रेगुलेटर के अंदर आते हैं, फॉर एग्जांपल नाम में शब्द आ रहा है इंश्योरेंस, इंश्योरेंस को कौन रेगुलेट करता है? आईआरडीए नाम की संस्था, insurance regulatory and development authority. बैंकों को कौन रेगुलेट करता है? आरबीआई। स्टॉक एक्सचेंज को कौन रेगुलेट करता है? सेबी। वेंचर कैपिटल को कौन रेगुलेट करता है? सेबी। एसेट मैनेजमेंट को कौन रेगुलेट करता है? सेबी। निधि कंपनीज, म्यूचुअल फंड्स को कौन रेगुलेट करता है? सेबी। ओहो, तो यानी कि नाम के अगर ऐसे शब्द आ रहे हैं, नाम के अंदर अगर ऐसे शब्द आ रहे हैं जिनको रेगुलेट करने के लिए रेगुलेटर है, तो फिर डिक्लेरेशन सबमिट की जाएगी एप्लीकेंट के द्वारा कि वो जो रेगुलेटर के द्वारा दी गई नाम की रिक्वायरमेंट है वो भी उसने कंप्लाई की है, वो भी उसने कंप्लाई किया। फॉर एग्जांपल आरबीआई की एक रेगुलेशन है कि अगर आप कोई भी बैंकिंग कंपनी खोलने जा रहे हो तो अपने नाम के आगे बैंकिंग कंपनी जरूर लगा देना, बैंकिंग कंपनी जरूर लगा देना। इंश्योरेंस की आईआरडीए की रेगुलेशन है कि अगर आप इंश्योरेंस कंपनी खोलने जा रहे हो तो अपने नाम के आगे इंश्योरेंस कंपनी जरूर लगा देना। सभी की रेगुलेशन है कि अगर आप वेंचर कैपिटल हो तो अपने नाम के आगे वेंचर कैपिटल, एसेट मैनेजमेंट हो तो एसेट मैनेजमेंट, म्यूचुअल फंड हो तो म्यूचुअल फंड जरूर लगा देना, निधि हो तो निधि जरूर लगा देना।
तो अगर आप insurance, bank, stock exchange, venture capital, mutual fund वगैरह से रिलेट करते हो तो एक डिक्लेरेशन सबमिट की जाएगी एप्लीकेंट के द्वारा कि जो रिक्वायरमेंट दे रखी है रेगुलेटर्स के द्वारा, इनका भी हम पालन करके आए हैं, मम्मी कसम हम इनका भी पालन करके आए हैं पूरी तरह से। ओके ओके, और आगे बढ़ते हैं, और आगे बढ़ते हैं। Registered office clause. Registered office clause क्या होता है? देखो जी, हर कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए। The answer is yes. और रजिस्टर्ड ऑफिस का मतलब क्या होता है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। रजिस्टर्ड ऑफिस क्यों? अच्छा, जब कंपनी का इंकॉर्पोरेशन होता है ना, तो क्या exact detail of registered office देनी जरूरी है? The answer is no. Exact detail देने की जरूरत नहीं है, उस वक्त केवल स्टेट का नाम दे दो। अच्छा, स्टेट का नाम भी बताना इसलिए जरूरी होता है क्योंकि जब कंपनी का इंकॉर्पोरेशन होता है तो यहां पर लिखा जाता है रजिस्टर्ड ऑफिस, और यहां स्टेट का नाम अगर आपने लिखा है तभी पता लगेगा, क्योंकि यहां दिल्ली लिखा है तो फिर ये डॉक्यूमेंट अब आरओसी दिल्ली के पास फाइल होगा। डॉक्यूमेंट कौन सा है? ये मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन। तो यानी कि कौन से आरओसी के पास ये डॉक्यूमेंट फाइल होगा ये डिपेंड करेगा कि यहां पर स्टेट का नाम क्या लिखा है। फॉर एग्जांपल स्टेट का नाम अगर यूपी लिखा है तो फिर आरओसी यूपी के पास ये डॉक्यूमेंट फाइल होगा, महाराष्ट्र लिखा है तो आरओसी महाराष्ट्र के पास फाइल होगा। गेटिंग it, ठीक है ना। चलिए, तो इसलिए स्टेट का नाम बताना जरूरी होता है। तो फिर एग्जैक्ट एड्रेस कब देना होता है? कंपनी का इनकॉर्पोरेशन हो जाने दो और इनकॉर्पोरेशन के 30 दिन के अंदर अंदर, अब इनकॉर्पोरेशन हो जाने दो और इनकॉर्पोरेशन के 30 दिन के अंदर अंदर आप कंपनी का एग्जैक्ट एड्रेस प्रोवाइड कर सकते हो। ठीक है, एक मिनट रुकना, इतनी बात। चले, detail to be mention in this clause. हाँ जी, कहता है इस क्लॉज के अंदर स्टेट का नाम तो बताना जरूरी है, बहुत ज्यादा जरूरी है। ओके, फिर इंपॉर्टेंस ऑफ दिस क्लॉज, क्या ये क्लॉज इंपॉर्टेंट है? मैं कहता हूं बहुत इंपॉर्टेंट है। अच्छा, कहता है रजिस्टर्ड ऑफिस ही तो वो एड्रेस है जहां पर रजिस्ट्रार को कंपनी से कोई भी इंफॉर्मेशन वगैरह मंगानी है, कुछ भी कम्युनिकेट करना है तो वो कम्युनिकेट करेगा। कंपनी से कोई भी इंफॉर्मेशन मंगानी है, कंपनी से कोई भी इंफॉर्मेशन वगैरह मंगानी है तो कहां मंगाएगा रजिस्ट्रार? कंपनी के रजिस्टर्ड ऑफिस पे ही तो लेटर भेजेगा। ठीक है रितेश, अब, अब ज्यादा हो रहा है तो यहां पे ध्यान देना नालायक। हाँ जी, आगे दूसरी बात, कंपनी कौन सी स्टेट में इंकॉर्पोरेट हुई है इसका पता भी कैसे लगता है? रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज से ही पता लगता है, यानी कि डोमिसाइल और नेशनैलिटी ऑफ द कंपनी का पता भी इसी क्लॉज से लगता है। डोमिसाइल और नेशनैलिटी का पता, मतलब कंपनी किस स्टेट की है ये भी इसी से ही पता लगता है। ओके, फिर उसके बाद कहता है कि अगर कंपनी के ऊपर आपने कभी भी केस करना है या कंपनी के ऊपर कभी भी आप केस करना चाहते हो तो कहां पर करोगे? जहां पर कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस लोकेटेड है। फॉर एग्जांपल अगर कंपनी बेंगलोर की है तो मैं अगर केस उसे दिल्ली में करना चाहूं कर सकता हूं? नहीं, मुझे वहां केस करना पड़ेगा जहां कंपनी लोकेटेड है, मतलब बेंगलोर में जाके ही केस करना पड़ेगा। तो ये कुछ चीजें हैं जिसके कारण से रजिस्टर्ड ऑफिस क्लॉज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। उसके अलावा other things to be insured, ध्यान रखना कंपनी को एग्जैक्ट एड्रेस कितने दिन में सप्लाई करना है, within thirty days of the incorporation. तो फिर एग्जैक्ट एड्रेस आपको सप्लाई करना है, एग्जैक्ट एड्रेस यानी कि registered office capable of receiving acknowledging all the communication and notice may be address to it. मतलब कंपनी के पास 30 दिन के अंदर एग्जैक्ट एड्रेस वाला रजिस्टर्ड ऑफिस होना चाहिए जहां पर कोई भी चिट्ठी पहुंचाई जा सके, कोई भी चिट्ठी पहुंचाई जा सके। डोमिसाइल का मतलब रजिस्टर्ड ऑफिस ही होता है। आंशी गर्ग वेरिफिकेशन, अच्छा <clears throat> क्या कहता है? कहता है कंपनी क्या करेगी, 30 दिन के अंदर अंदर जब अपना एग्जैक्ट एड्रेस प्रोवाइड करेगी किसको, आरओसी को, तो कैसे प्रोवाइड करेगी? वेरिफिकेशन करके देगी, यानी कि कंपनी के डायरेक्टर्स वेरिफिकेशन करके देंगे कि हम मम्मी कसम खा के कह रहे हैं कि कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस यहीं के यहीं है, और ये नोटिस कितने दिन में आरओसी को प्रोवाइड कर दिया जाएगा, 30 दिन के अंदर अंदर। तो अभी तक का जितना क्रक्स है रजिस्टर्ड ऑफिस का, क्या मुझे क्रक्स इकट्ठा करके बता सकते हो? क्या मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन फाइल करते हुए क्या एग्जैक्ट एड्रेस देने की जरूरत है? नहीं। क्या दिया जाएगा? केवल स्टेट का नाम दिया जाएगा। दूसरी बात, कंपनी के पास क्या एग्जैक्ट एड्रेस होना चाहिए हमेशा? The answer is yes. कितने दिन में? 30 दिन में। रजिस्टर्ड ऑफिस की जरूरत क्या है? क्योंकि यही वो ऑफिस है जहां पर कम्युनिकेशन के लिए कोई भी नोटिस वगैरह आएगा। डोमिसाइल और नेशनैलिटी ऑफ द कंपनी का भी पता इसी एड्रेस से पता लगता है। डोमिसाइल मतलब कंपनी कहां की, किस स्टेट की रहने वाली है, इसका भी इसी से पता लगता है। और इसी से पता लगता है कि अगर कोई व्यक्ति कंपनी के ऊपर केस फाइल करना चाहता है तो वो केस कहां पर, किस लोकेशन पे होना चाहिए। 30 दिन के अंदर अंदर कंपनी को एग्जैक्ट एड्रेस प्रोवाइड करना है रजिस्ट्रार को, जिससे कि रजिस्ट्रार पता लगा सके कि कौन से लोकेशन पर सारे डॉक्यूमेंट्स वगैरह भेजे जाएंगे, मतलब एग्जैक्ट लोकेशन क्या है। कंपनी तुम्हें क्या करना है, इन 30 दिन के अंदर अंदर, 30 दिन के अंदर अंदर रजिस्ट्रार को वेरिफिकेशन ऑफ रजिस्टर्ड ऑफिस करके देना है, जहां पर डायरेक्टर साइन करके देंगे कि हम मम्मी कसम खा के कह रहे हैं कि कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस यही है। Labelling of the company, labelling of the company का मतलब है कि कंपनी के नाम के बाहर, कंपनी के ऑफिस के बाहर कंपनी का नाम जरूर लिखा जाएगा, पोपली इंडस्ट्रीज लिमिटेड। ये नाम केवल इंग्लिश में नहीं बल्कि लोकल लैंग्वेज में भी लिखा जाएगा, लिमिटेड पोपली इंडस्ट्रीज।
लिमिटेड। अब या तो यह नाम आप पेंट कर सकते हो दीवार पे, या फिर वो जो नेम प्लेट लगती है ना उसके ऊपर एफिक्स करवा सकते हो। यहां पर आपका एड्रेस भी आएगा, एड्रेस भी आएगा और हर ऑफिस के बाहर लगा होगा। यस, कहां पर लगा होगा? आठ मंजिल की बिल्डिंग है, आठवें मंजिल पे छोटा छोटा लिखवा दिया, ऐसा नहीं, पागल है क्या? नहीं, यानी कि कॉन्स्पिशियस पोजीशन पे होगा जहां पर नजर आए, और लेजिबल लेटर्स में होगा, मतलब इतने लेटर जिन्हें नॉर्मल आंखों से पढ़ा जा सके। ओके, साथ में ही ये लोकल लैंग्वेज वाले यूज होने वाली लैंग्वेज के अंदर भी दिया जाएगा, न केवल इंग्लिश में बल्कि लोकल लैंग्वेज के अंदर भी दिया जाएगा। ठीक हो गई इतनी बात। अगली बात, अगर कोई नेम प्लेट उल्टा करके कर गया तो, अबे तो तुम सीधी कर देना, कौन से पुरानी हवेली में नाम लिखा हुआ है? मैं नालायक, बताओ ये क्वेरी देखो इसकी क्या है। अगर कोई नाम प्लेट उल्टी कर गया तो, अबे तो कल सुबह आके सीधी कर दियो। यार ये कैसी कैसी क्वेरी है ओए। चले, अब अगर मैं कॉमन सील की बात करूं तो कॉमन सील के ऊपर भी कंपनी आपको अपना नाम ग्रेव्ड करवाना है। ग्रेव्ड का मतलब छपवाना है। वो नहीं होता रबड़ की स्टैम्प जैसे ऐसे मार के यूं ठप्पा मारते हैं तो नाम छपा आता है, तो उसे कहते हैं ग्रेव्ड होना। तो यानी कि कंपनी को क्या होता है, इनग्रेव्ड करना पड़ता है आपका नाम अपनी कॉमन सील पे, अगर कंपनी की कॉमन सील है। और उस कॉमन सील पे क्या क्या करवाना पड़ेगा, कंपनी का नाम लिखवाना पड़ेगा और address of the registered office करवाना पड़ेगा, ठीक है ना। <clears throat> चलिए, उसके अलावा उसके अलावा एक और बात का ध्यान रखना, कंपनी तुम्हारा नाम और तुम्हारा एड्रेस और तुम्हारा corporate identity number, telephone number, fax number etcetera होना चाहिए कहां, प्रिंटेड ऑन, प्रिंटेड ऑन कहां पर, सभी के सभी बिजनेस लेटर्स पे, बिल बुक्स पर, या जो भी तुम्हारे बिल्स कटते हैं ना उन सब पे ये सारी डिटेल आनी चाहिए। इन सब पे ये सारी की सारी डिटेल आनी चाहिए। नाम, registered address, corporate identity number, website, website की डिटेल, ईमेल वगैरह सब कुछ कहां पर आनी चाहिए, जो तुम बिल बुक वगैरह छपवाते हो उसके ऊपर आनी चाहिए। ओके, इसके अलावा कंपनी तुम्हारा नाम प्रिंटेड होना चाहिए कहां पर, कंपनी के प्रोमिसरी नोट्स पर, बिल्स ऑफ एक्सचेंज पर, या किसी भी डॉक्यूमेंट पे कंपनी का नाम प्रिंटेड जरूर होना चाहिए। तो यानी कि नाम से रिलेटेड ये सारी रिक्वायरमेंट है। हालांकि पेपर में बहुत ज्यादा रेलेवेंट ये टॉपिक नहीं है लेबलिंग ऑफ कंपनी का, बट फिर भी प्लीज ध्यान रखना, कोई भी कंपनी के नाम के आगे क्या लिखा होगा, कंपनी के ऑफिस के बाहर क्या लिखा होगा, कंपनी का नाम, कंपनी का एड्रेस ये लिखा होगा, न केवल इंग्लिश में बल्कि लोकल लैंग्वेज के अंदर भी।
कॉन्स्पिशियस प्लेस पे लगा होगा, plus legible English legible characters में होगा। कॉन्स्पिशियस प्लेस का मतलब क्या, जो सामने एकदम नजर आए, लेजिबल कैरेक्टर जो पढ़ा जा सके जिन्हें आंखों से, ठीक है ना। दूसरी बात, दूसरी बात, कंपनी तुम्हें कॉमन सील पे भी अपना नाम इंग्रेव्ड करवाना होगा। तीसरी बात, कंपनी आपको अपना नाम, address, corporate identity number, website, email, phone number, fax number, ये सब कुछ अपने सभी के सभी बिजनेस लेटर्स पे लिखवाना पड़ेगा। कंपनी आपको अपना नाम अपने promissory note, bill of exchange या फिर अदर रेलेवेंट डॉक्यूमेंट्स पे भी लिखवाना पड़ेगा। क्लियर हो गई इतनी बात? चलो जी, और आगे बढ़ना शुरू करते हैं। फिर ऑल्टरेशन ऑफ मेमोरेंडम। अब कहता है क्या मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन को ऑल्टर किया जा सकता है? हाँ, मेमोरेंडम को ऑल्टर करने के लिए लॉ कहता है आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। कौन सा रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा? स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। आगे फिर कहता है कि अगर कंपनी का नाम आप चेंज करना चाहते हो तो नया नाम रखने से पहले आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल चाहिए। दोबारा बोलूं, अगर आप कंपनी का नाम चेंज करना चाहते हो तो नया नाम रखने से पहले आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए। क्यों? मैं अपना नाम रखा हुआ है Popli garments limited, Popli garments limited, और मैं अब नाम चेंज करके रखना चाह रहा हूं टाटा गारमेंट्स लिमिटेड। क्या ये गलत नहीं है? गलत है। इसलिए कोई भी नाम चेंज करने से पहले आपको सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल चाहिए। परंतु ये सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल नहीं चाहिए अगर कंपनी मात्र प्राइवेट लिमिटेड से पब्लिक या पब्लिक लिमिटेड से प्राइवेट बन रही है तो फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन नहीं चाहिए, क्योंकि आप नाम नहीं चेंज कर रहे, नाम नहीं चेंज कर रहे, आप केवल अपना प्राइवेट से पब्लिक या पब्लिक से प्राइवेट कर रहे हो, तो सेंट्रल गवर्नमेंट की जरूरत नहीं है। ठीक हो गई इतनी बात, और आगे बढ़ सकते हैं। चले नेक्स्ट पॉइंट। फिर कहता है जी, अगर मान लीजिए कंपनी अपना नाम चेंज करवाना चाहती है, देखो दो चीजें होती हैं, एक होता है रेक्टिफिकेशन ऑफ नेम और एक होता है चेंज ऑफ नेम। दोनों में फर्क क्या होता है? रेक्टिफिकेशन ऑफ नेम और चेंज ऑफ नेम में क्या फर्क होता है? रेक्टिफिकेशन ऑफ नेम का मतलब होता है कि कंपनी का नाम किसी एग्जिस्टिंग कंपनी के नाम से मिलता जुलता हो गया है, कंपनी का नाम किसी एग्जिस्टिंग कंपनी के नाम से मिलता जुलता हो गया है, इसलिए कंपनी अपना नाम चेंज करने जा रही है। This is called rectification of name. ठीक है, भाई इतनी बड़ी क्वेरी बरखा अभी मैं नहीं देख पाऊंगा, बट प्लीज मेक श्योर, आज है संडे, मंडे को कल रात को 9 बजे, कल रात को 9 बजे क्वेरी सेशन होगा। किसका? सीए इंटर वालों का। तो आपकी कोई भी क्वेरी होगी नवंबर 23 से रिलेटेड, तो please you can be a part of that, uh, Zoom session, और कल रात को 9 बजे होगा, मैं लिंक भेज दूंगा। चलिए अब कहते हैं आप मई 24 के लिए नया सिलेबस कब करवाओगे? बेटा जब भी होगा आपको मिल जाएगा, अभी तो आया नहीं है नया सिलेबस पूरी तरह से, रुक तो जाए यार, आया नहीं, अभी से ही क्लासेस बना दूं, अभी कितने 3-4 महीने लगेंगे अभी बनने में, नवंबर एंड तक आएंगी क्लासेस, क्यों टेंशन ले रहा है। चलिए अभी पढ़ाने दे बेटा, अभी अगर मई 24 अटेम्प्ट है तो यहां पर मत ना खुद परेशान हो ना किसी और को कर, आराम से बैठ जा। मई 24 के लिए क्लासें मैंने दे दी, मैंने कह दिया दे दूंगा तो बस आराम से दे दूंगा, अभी तो रिवीजन कराने दो। चलो सुनो, change of name shall not be allowed. जो मुझसे पढ़े हुए हैं उन्हें मई 24 के लिए कोई भी अमेंडमेंट क्लास लेनी है, जो भी 15 या 20 क्लासें होंगी उनको उसके लिए कुछ भी पे नहीं करना होगा, सबको अपने आप ऑटोमेटिकली फ्री मिल जाएंगे, डोंट वरी। अब प्लीज यहां पे सुनिएगा, कहता चेंज ऑफ नेम अलाउ नहीं होगा उस कंपनी के लिए जिसने कंपनी ने बदतमीजी की हुई है, मतलब अभी तक अपनी एनुअल रिटर्न अंडर सेक्शन 92 फाइल नहीं की है, या फिर फाइनेंशियल स्टेटमेंट अंडर सेक्शन 137 फाइल नहीं की है आरओसी को। आप लोगों को मैं चेंज ऑफ नेम अलाउ नहीं करने दूंगा, या फिर उन कंपनियों को भी जिन्होंने डिफॉल्ट किया है डिपॉजिट की पेमेंट में, डिबेंचर की पेमेंट में, या उन पे इंटरेस्ट की पेमेंट में। परंतु मान लीजिए, परंतु मान लीजिए अगर आप ये डिफॉल्ट सही कर देते हो, दोबारा बोलता हूं, अगर आप ये डिफॉल्ट सही कर देते हो तो क्या आप कर सकते हो change name? The answer is yes, आप फिर चेंज ऑफ नेम कर सकते हो, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं है, आप ऐसा करके चेंज कर सकते हो। बरखा आपकी इतनी बड़ी क्वेरी मेरी चलती क्लास में मैं नहीं पढ़ पाऊंगा बेटा, कल जूम सेशन में आ जा 9 बजे, इतना बड़ी क्वेरी मत लिखो, नहीं पढ़ पाऊंगा मैं बीच क्लास में। और जो आपकी जनरल क्वेरी आ रही है ये सब्जेक्ट वगैरह या सिलेबस से रिलेटेड, प्लीज कल रात को 9 बजे, अभी प्लीज ऐसे क्लास में डिस्टर्ब मत करो अभी। चले आगे बढ़े, अदर कंडीशन। अब सुनना जी, मैं एक बार दोबारा से रिकॉल कर रहा हूं, दोबारा सुनिएगा। हम मेमोरेंडम के ऑल्टरेशन की बात कर रहे हैं। लॉ कहता है कभी भी मेमोरेंडम में ऑल्टरेशन करना हो तो आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। दूसरी बात, चेंज ऑफ नेम के लिए क्या करना पड़ेगा आपको, सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल की भी जरूरत पड़ेगी। कॉन्सेप्ट क्या है कि कहीं आप एग्जिस्टिंग कंपनी से मिलता जुलता नाम ना रख लें। तीसरा, हालांकि सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन की जरूरत नहीं है, अगर नाम में जो चेंज है वो केवल इसलिए है क्योंकि प्राइवेट से पब्लिक या पब्लिक से प्राइवेट बनने जा रहा है।
उसके बाद चेंज ऑफ नेम अलाउ नहीं किया जाएगा अगर कंपनी ने क्या हुआ है, डिफॉल्ट किया हुआ है, किसमें, कुछ डॉक्यूमेंट्स को फाइल करने में, लाइक एनुअल रिटर्न या फिर financial statement to the ROC, या फिर डिफॉल्ट किया हुआ है डिपॉजिट को रीपे करने में, डिबेंचर को रीपे करने में, या उनको इंटरेस्ट को रीपे करने में। ठीक हो गई इतनी बात। परंतु अगर कंपनी कभी भी तुमने डिफॉल्ट अपने सही कर दिए तो मुझे कोई दिक्कत नहीं है, फिर तुम बिल्कुल अपना नाम चेंज करवा सकते हो। आगे जब भी नाम चेंज होगा आरओसी क्या करेगा, नया नाम अब आप अपनी बुक्स में एंटर कर लेगा, पुराना नाम, पुराने नाम को कैंसिल कर देगा और नए नाम से रिलेटेड एक सर्टिफिकेट इशू कर देगा। जब तक ये सर्टिफिकेट इशू नहीं होता तब तक कंपनी का नाम नया नाम नहीं माना जाएगा, यानी कि न्यू नेम इफेक्टिव किस दिन होगा, जिस दिन ये सर्टिफिकेट इशू होगा। न्यू नेम कब से इफेक्टिव होगा, जिस दिन ये सर्टिफिकेट इशू होगा। क्लियर हो गई इतनी बात? चलिए अगली बात करते हैं। अगर मान लीजिए कंपनी अपना ऑल्ट्रेशन कर रही है, किसका, रजिस्टर्ड ऑफिस का। दोबारा बोलता हूं, अगर रजिस्टर्ड ऑफिस का ऑल्ट्रेशन हो रहा है तो क्या होगा। ओके, अगर मान लीजिए company alteration in registered office कर रही है from one state to another, okay, तब तक ये अप्रूव नहीं होगा registered office from one state to another जब तक सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन ना मिल जाए। तो यानी कि जब जब registered office from one state to another आप ऑल्टर करना चाहते हो कर सकते हो, परंतु सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए होगी। अच्छा, जब आप सेंट्रल गवर्नमेंट के लिए परमिशन के लिए जाओगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट आपको इस, इस एप्लीकेशन पे डिसीजन लेना होगा कितने दिन में, 60 दिन में। बट सेंट्रल गवर्नमेंट ये डिसीजन लेने से पहले एक चीज का खास ध्यान रखेगी। सबसे ज्यादा नुकसान जो है इस चीज में हो सकता है किसका, क्रेडिटर्स का। क्रेडिटर्स कौन है? क्रेडिटर्स वो है जिन्होंने कंपनी से पैसा लेना है। आज कंपनी दिल्ली की थी तो क्रेडिटर्स को पता था कि दिल्ली की कंपनी है, घर से उठा लाएँगे। आज कंपनी उन्हें छोड़ के जा रही है चेन्नई। अब, अब अगर क्रेडिटर को केस करना था तो पहले दिल्ली में करना था, परंतु अब उन्हें चेन्नई जाना पड़ेगा। क्या उनके लिए प्रॉब्लम है? यस। इसलिए लॉ कहता है कि अगर कंपनी एक स्टेट से छोड़कर दूसरी स्टेट में जा रही है तो इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन लेनी पड़ेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट को अपनी परमिशन 60 दिन के अंदर अंदर देनी पड़ेगी, परंतु सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी परमिशन देते हुए कुछ चीजों का ध्यान रखेगी। पहली चीज क्या है? सबसे पहली चीज, क्या मेंबर्स की अप्रूवल आ गई? हाँ, तो कंपनी स्पेशल रेजोल्यूशन इसलिए पास कर रही है। यानी कि अगर रजिस्टर्ड ऑफिस एक स्टेट से दूसरी स्टेट में लेके जाना चाहते हो तो यानी कि क्या ऑल्ट्रेशन हो रहा है मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन में? हाँ, तो कौन सा रेजोल्यूशन पास होगा?
स्पेशल रेजोल्यूशन पास होगा। क्लियर? अच्छा, दूसरी बात, सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन चाहिए। सेंट्रल गवर्नमेंट ने क्या किया? सेंट्रल गवर्नमेंट चेक करेगी कि कहीं क्रेडिटर्स का नुकसान तो नहीं हुआ, क्योंकि सबसे ज्यादा नुकसान क्रेडिटर का ही यहां हो सकता है, तो इसलिए क्रेडिटर का नुकसान नहीं हुआ तो सेंट्रल गवर्नमेंट देखेगी क्या क्रेडिटर से उनकी कंसेंट ली गई है। दूसरी बात, क्या क्रेडिटर से कंसेंट नहीं ली गई तो फिर वो कंसेंट नहीं दी तो क्या उनके लायबिलिटी को डिस्चार्ज करने का पूरा प्रावधान कर दिया गया है, कंपनी ने उन्हें कैश वगैरह की पेमेंट कर दी है। तीसरी चीज, क्या कंपनी ने उन्हें सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दी है, क्या उन्हें कंपनी ने सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दी है। तो तीन ऑप्शन है कंपनी। जब भी आप रजिस्टर्ड ऑफिस शिफ्ट करना चाहते हो एक स्टेट से दूसरी स्टेट में, तो फिर आपको सेंट्रल गवर्नमेंट को एप्लीकेशन फाइल करनी है और सेंट्रल गवर्नमेंट क्या करेगी, सेंट्रल गवर्नमेंट अपने आप को सेटिस्फाई करेगी क्या, किस बात पे कि कंपनी ने क्रेडिटर्स को बिल्कुल खुश कर दिया है। कैसे खुश किया है, या तो उनकी कंसेंट लेकर, या फिर उनकी लायबिलिटी को डिस्चार्ज कर कर, या फिर उनको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर कर। क्लियर हो गई इतनी बात? आगे बढ़ सकते हैं, कोई बत-, कोई दिक्कत तो नहीं? चले और आगे बढ़ते हैं। Filing with the registrar. Company जब भी आप ऑल्ट्रेशन ऑफ मेमोरेंडम करोगे तो ऑल्ट्रेशन ऑफ मेमोरेंडम करने के बाद कंपनी आपको जो स्पेशल रेजोल्यूशन आपने पास किया है वो आरओसी को फाइल करोगे। इसके अलावा अगर सेंट्रल गवर्नमेंट की कहीं भी जरूरत पड़ी है, approval of the central government if the alteration involve any change in the name of the company, तो वो भी फाइल करोगे किसके पास, रजिस्ट्रार के पास। तो for example change of name अगर हुआ है तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट फाइल होंगे, पहला special resolution passed by the company और दूसरा approval of the central government, अगर नाम चेंज हुआ है तो दोनों आरओसी को फाइल होंगे। The answer is yes. Clear हो गई इतनी बात? और आगे बढ़ते हैं। अगर मान लीजिए कंपनी रजिस्टर्ड ऑफिस शिफ्ट कर रही है within the state, within the state, तो क्या होगा? पहले विद इन द स्टेट से पहले है, अभी outside from one state to another, पहले यही वाला पॉइंट दोबारा चल रहा है। अगर मान लीजिए मेमोरेंडम के अंदर ऑल्ट्रेशन किया जा रहा है क्योंकि रजिस्टर्ड ऑफिस शिफ्ट हो रहा है from one state to another, तो क्या होगा? वो जो कॉपी ऑफ सेंट्रल गवर्नमेंट के ऑर्डर की थी ना, certified copy of the order of the central government, तो वो भी आरओसी के पास फाइल होगी। जैसे नेम के केस में फाइल होगी वैसे रजिस्टर्ड ऑफिस के केस में भी फाइल होगी, एज सिंपल एज डेट। ठीक हो गई इतनी बात भी। आगे आरओसी के पास जब ये डॉक्यूमेंट फाइल होंगे तो फिर आरओसी क्या करेगा, एक fresh certificate of incorporation issue कर देगा। आरओसी के पास जब ये डॉक्यूमेंट इशू होंगे तो आरओसी एक fresh certificate of incorporation issue कर देगा। कभी भी मेमोरेंडम एंड आर्टिकल में कोई भी चेंज होता है तो वो चेंज मेमोरेंडम एंड आर्टिकल की जितनी कॉपीज कंपनी के पास अवेलेबल हैं हर कॉपीज के अंदर इंप्लीमेंट कर दिया जाना चाहिए। हर कॉपी के अंदर वो चेंज इंप्लीमेंट कर दिया जाना चाहिए। अगला पॉइंट आते हैं अदर मिसलेनियस पॉइंट, ये ध्यान रखना एमसीक्यू पर्पस से बड़े रेलेवेंट है। अगर कंपनी तुमने कभी भी अपना नाम चेंज किया है, कब, पिछले दो साल में कभी भी, तो आपको साथ में पिछला नाम जरूर लिखना पड़ेगा, यानी कि बताना पड़ेगा फॉर्मरली नोन एज, पहले हम इस नाम से जाने जाते थे।
पहले हम इस नाम से जाने जाते थे, कंपनी आपको यह जरूर बताना पड़ेगा। अच्छा, दूसरी बात, कोई भी अगर चेंज होता है कहां पर रजिस्टर्ड ऑफिस में, तो आरओसी को 30 दिन के अंदर अंदर सूचना देनी ही देनी पड़ेगी। आरओसी को 30 दिन के अंदर अंदर सूचना देनी ही देनी पड़ेगी। आगे फिर कहता है अगर company outside the local limit of any city, town और विलेज जा रही है, यानी कि कंपनी अपनी एग्जिस्टिंग शहर को छोड़कर किसी दूसरे शहर में, फॉर एग्जांपल कानपुर से लखनऊ जा रही है या गाजियाबाद से लखनऊ जा रही है, तो मतलब स्टेट सेम है बट कंपनी शिफ्ट ऐसे कर रही है, तो क्या होगा, with in the same state शहर चेंज हो रहा है तो केवल एसआर पास करने की जरूरत होगी, कोई सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन की जरूरत नहीं है, किसी भी सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन की जरूरत आपको नहीं है। क्लियर हो गई इतनी बात। आगे अगर कंपनी, अगर कंपनी क्या कर रही है, मान लीजिए within the same state change कर रही है, परंतु आरओसी भी चेंज हो रहा है, within the same state company एक शहर से दूसरे शहर में जा रही है, परंतु आरओसी अगर चेंज हो रहा है, तो फिर आपको यह चेंज करने से पहले रीजनल डायरेक्टर का कंफर्मेशन चाहिए। यह चेंज केवल तभी अप्रूव माना जाएगा जब रीजनल डायरेक्टर का कंफर्मेशन मिल जाएगा, ठीक है ना, रीजनल डायरेक्टर का कंफर्मेशन चाहिए। ओके, रीजनल डायरेक्टर अपना कंफर्मेशन कितने टाइम के अंदर दे देगा? लॉ कहता है 30 दिन के अंदर। रीजनल डायरेक्टर से कंफर्मेशन आने के बाद, रीजनल डायरेक्टर से कंफर्मेशन आने के बाद कंपनी ये कंफर्मेशन आरओसी के पास फाइल करेगी 60 दिन के अंदर अंदर from the date of such confirmation. तो दोबारा बोलता हूं, रीजनल डायरेक्टर से कंफर्मेशन कितने दिन में आना चाहिए? 30 दिन में। कंपनी ये कंफर्मेशन आरओसी के पास फाइल करेगी 60 दिन में, और आरओसी क्या करेगा, आरओसी क्या करेगा, इस चेंज को सर्टिफाई कर देगा 30 दिन में। आरओसी इस चेंज को सर्टिफाई कर देगा 30 दिन में। एक बार पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को आप रिकॉल करते हैं, आंखें बंद करके केवल मुझे जवाब देना। अगर कंपनी एक स्टेट से दूसरी स्टेट में जा रही है, किसका अप्रूवल चाहिए? Central government. सेंट्रल गवर्नमेंट कितने दिन में अप्रूवल देगी? 60 दिन। अगर company within the same state है परंतु शहर चेंज हो रहा है, with in the same state परंतु शहर चेंज हो रहा है, तो कौन सा रेजोल्यूशन? Special resolution. अच्छा, company within the same state है और शहर चेंज हो रहा है मगर आरओसी भी चेंज हो रहा है, तो special resolution plus confirmation by the regional director. Regional director की कंफर्मेशन कितने, किसको रीजनल डायरेक्टर कितने दिन में कंफर्म करेगा? 30 दिन। सेंट्रल गवर्नमेंट कितने दिन में अप्रूवल देगी? ध्यान रखना, वर्ड कंफर्मेशन यूज किया गया रीजनल डायरेक्टर के लिए और सेंट्रल गवर्नमेंट के साथ यूज किया गया वर्ड अप्रूवल। सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल 60 दिन में आएगी और रीजनल डायरेक्टर को 30 दिन मिले कंफर्म करने के लिए, 30 दिन कंफर्म करने के लिए मिले। उसके बाद कंपनी 60 दिन के अंदर अंदर ये कंफर्मेशन आरओसी को प्रोवाइड करेगी और आरओसी 30 दिन के अंदर अंदर, 30 दिन के अंदर अंदर सर्टिफाई कर देगा रजिस्ट्रेशन, यानी कि नया रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट इश्यू कर देगा कि अब कंपनी आज की डेट में यहां पे है। ओके, और जब तक ये रजिस्टर आएगा, ये, ये जो सर्टिफिकेट आएगा, यही एक कंक्लूसिव एविडेंस होगा कि हाँ जी सारी की सारी रिक्वायरमेंट कंपनी लॉ से रिलेटेड आपने पूरी कर दी है, कंपनी लॉ से रिलेटेड पूरी कर दी आपने पूरी की पूरी रिक्वायरमेंट। बोर्ड रेजोल्यूशन की जरूरत नहीं ना, कभी बोर्ड रेजोल्यूशन केवल तब आता है जब आप within the local limit change कर रहे हो, मतलब एक मकान से दूसरे मकान with in the same city, तो बस बोर्ड रेजोल्यूशन आता है। अदरवाइज इन तीनों सिचुएशंस के लिए एसआर। चलिए, ये डेज कैसे याद रहेंगे? तो रिवीजन क्लास दोबारा नहीं देखोगे एक बार। पेनल्टी लिखी हुई आगे, पेनल्टी करने की जरूरत नहीं है, पेनल्टी करने की जरूरत नहीं है। एक बार अब मेरे साथ रिकॉल करना, फटाफट एक बार रिकॉल करते हैं। चलिए ये पूरा पूरा पैराग्राफ चलो शुरू करें। ऑल्टरेशन ऑफ मेमोरेंडम, मेमोरेंडम में कभी भी ऑल्टरेशन होगा कौन सा रेजोल्यूशन? Special resolution. ओके, कोई भी अगर कंपनी नाम चेंज करना चाहती है तो नाम चेंज करने से पहले एसआर तो होगा ही होगा, साथ में क्या करना पड़ेगा आपको? सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल भी चाहिए। परंतु अगर प्राइवेट से पब्लिक या पब्लिक से प्राइवेट बन रहे हो तो सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन नहीं चाहिए। अगली बात, चेंज ऑफ नेम अलाउ नहीं किया जाएगा उन कंपनी के लिए जो डिफॉल्टर है, मतलब जिन्होंने एनुअल रिटर्न या फाइनेंशियल स्टेटमेंट फाइल नहीं की है, या फिर जिन्होंने डिपॉजिट की पेमेंट नहीं की है, डेबेंचर की पेमेंट नहीं की है, या उन पे इंटरेस्ट की पेमेंट नहीं की है। अच्छा, परंतु जैसे ही वो ये डिफॉल्ट ठीक कर देंगे, क्या अब वो कर सकते हैं, नेम चेंज कर सकते हैं? The answer is yes. अब चेंज ऑफ नेम अलाउ होगा, द आंसर इज यस. अगली बात, फिर कहता है जब भी कोई चेंज होगा, on any change in the name of the company, तो रजिस्ट्रार क्या करेगा? रजिस्ट्रार क्या करेगा, जब भी नाम चेंज होगा कंपनी का नाम नए नाम से एक सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन इशू करेगा, और कंपनी का नया नाम उसी दिन से इफेक्टिव होगा जिस दिन ये सर्टिफिकेट इशू किया गया है। अब हम आते हैं ऑल्ट्रेशन ऑफ रजिस्टर्ड ऑफिस पे। क्या ऐसा हो सकता है कि alteration of the registered office, alteration in the registered office हो जाए from one state to another? The answer is yes. परंतु ये क्या भाई तभी हो सकता है जब ये अप्रूव्ड किया जाएगा किसके द्वारा? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा। किसके द्वारा? सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा।
यानी कि रजिस्टर्ड ऑफिस एक स्टेट से दूसरी स्टेट में आप ले जा सकते हो कब? जब सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लोगे। सेंट्रल गवर्नमेंट को अप्रूवल देने के लिए आपको एप्लीकेशन फाइल करनी पड़ेगी। सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी अप्रूवल 60 दिन में देगी, मगर अप्रूवल देने से पहले सेंट्रल गवर्नमेंट एक चीज का ध्यान रखेगी, क्रेडिटर्स का क्या हुआ है। यानी कि सेंट्रल गवर्नमेंट ध्यान रखेगी क्या क्रेडिटर्स को कंसेंट मिली है, या फिर क्या क्रेडिटर के लायबिलिटी को डिस्चार्ज करने का प्रावधान किया गया है, या फिर क्रेडिटर के डेट को सिक्योर किया गया है। अगर ये सब में से कोई भी हुआ है तो सेंट्रल गवर्नमेंट अपनी अप्रूवल दे देगी। ओके, फिर क्या होगा, आ, कोई भी अगर मेमोरेंडम वगैरह में ऑल्ट्रेशन होता है, मेमोरेंडम वगैरह में ऑल्ट्रेशन होता है तो कंपनी क्या करेगी, स्पेशल रेजोल्यूशन प्लस जो सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल थी चेंज ऑफ नेम के लिए, वो दोनों डॉक्यूमेंट किसको फाइल कर देगी, आरओसी को। सिमिलरली अगर एक स्टेट से दूसरी स्टेट में कंपनी जाती है तो फिर जो स्पेशल रेजोल्यूशन है प्लस अलोंग विद जो सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल है, ये दोनों डॉक्यूमेंट किसको फाइल कर दिए जाएँगे, आरओसी को फाइल कर दिए जाएँगे। अच्छा, आरओसी क्या करेगा, जब भी मेमोरेंडम में ऑल्टर होगा, चाहे नाम में ऑल्टरेशन हो या स्टेट में ऑल्टरेशन हो, एक fresh certificate of incorporation company को इशू करके दे देगा। तीसरी बात, हर मेमोरेंडम या आर्टिकल की कॉपी में ये चेंज नोट किया जाएगा, द आंसर इज यस। अच्छा, अगली बात कहता है अगर कंपनी ने अपना नाम चेंज किया तो पिछले दो साल में कभी भी, तो फिर कंपनी के नाम के आगे जरूर लिखा जाएगा कि हमारा फॉर्मर नेम ये है, मतलब पिछले नाम में हम इस नाम से पुकारे जाते थे। अब कहता है वन पर्सन कंपनी के नाम के आगे वन पर्सन कंपनी जरूर लिखा जाएगा। वन पर्सन अगर आप कंपनी है तो वन पर्सन कंपनी जरूर लिखा जाएगा आपके नाम के आगे। नेक्स्ट, फिर कहता है कि अगर मान लीजिए कंपनी का रजिस्टर्ड ऑफिस शिफ्ट हो रहा है तो फिर रजिस्टर्ड ऑफिस शिफ्ट होने का नोटिस भी आरओसी को 30 दिन के अंदर अंदर जरूर दिया जाएगा कि आरओसी हम रजिस्टर्ड ऑफिस एक हम इस लोकेशन से उस लोकेशन में जा रहे हैं, आ, हर हालत में आपको आरओसी को इन्फॉर्म करना ही करना पड़ेगा। ओके, फिर कहता है रजिस्टर्ड ऑफिस अगर आप चेंज करना चाहते हो, कहां से कहां पर, आउटसाइड द लोकल लिमिट लेके जाना चाहते हो, मतलब शहर वगैरह छोड़ के जाना चाहते हो, तो केवल आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास करने की जरूरत है, कोई रीजनल डायरेक्टर की अप्रूवल नहीं, कोई सेंट्रल गवर्नमेंट की अप्रूवल नहीं। परंतु अगर मान लीजिए with in the same state आप शहर छोड़ रहे हो और साथ में आरओसी भी चेंज हो रहा है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, रीजनल डायरेक्टर से कंफर्मेशन लेना पड़ेगा। रीजनल डायरेक्टर साहब अपना कंफर्मेशन कितने दिन के अंदर देंगे, 30 दिन के अंदर रीजनल डायरेक्टर अपना कंफर्मेशन देंगे। अब ये कंफर्मेशन जो है रीजनल डायरेक्टर के द्वारा आया है वो कंपनी फाइल करेगी रजिस्ट्रार के पास कितने दिन में, 60 दिन के अंदर कंपनी रजिस्ट्रार के पास फाइल करेगी। उसके बाद कहता है रजिस्ट्रार इसे सर्टिफाई करेगा कितने दिन में, अगले 30 दिन के अंदर रजिस्ट्रार इसे सर्टिफाई कर देगा। फिर कहता है ये जो रजिस्टर है, ये जो सर्टिफिकेट है, ये कंक्लूसिव एविडेंस रहेगा जो रजिस्ट्रार के द्वारा इशू किया गया है कि सारी की सारी रिक्वायरमेंट लॉ की यहां पूरी कर दी गई है।
ये कंक्लूसिव एविडेंस रहेगा। और आगे बढ़ो जी। जी, company not carrying any business. अगर मान लीजिए रजिस्ट्रार को कभी भी शक होता है कि कंपनी कोई बिजनेस वगैरह चला ही नहीं रही है, तो वो रजिस्ट्रार क्या कर सकता है कि फिजिकल वेरिफिकेशन एक बार उस रजिस्टर्ड ऑफिस का कर सकता है। अगर रजिस्टर्ड, रजिस्ट्रार खुद भी उस ऑफिस पे जाकर खुद भी विजिट कर सकता है और अगर देखने पे उसने पाया कि सही में कंपनी बिजनेस नहीं चला रही है, तो फिर वो कंपनी का नाम अपने रजिस्टर से रिमूव करने की कार्यवाही को जन्म दे सकता है। इस, इसका अभी ये सेक्शन अभी और डिटेल में सेक्शन 10 कैपिटल ए के रूप में आएगा, link with section 10 capital A. अभी हम लिंक करेंगे 10 कैपिटल ए के साथ, अभी आगे आएगा सेक्शन 10 कैपिटल ए, जहां इसे डिटेल में बढ़ेंगे। चलिए जी, अगला आता है मेरे पास रेक्टिफिकेशन ऑफ नेम। अभी तक मैंने किया चेंज ऑफ नेम, पर अब मैं करने जा रहा हूं रेक्टिफिकेशन ऑफ नेम। तो चेंज ऑफ नेम और रेक्टिफिकेशन ऑफ नेम में फर्क क्या होता है? अगर कंपनी का नाम किसी एग्जिस्टिंग कंपनी के नाम से मिलता जुलता है और कंपनी इस वजह से अपना नाम चेंज कर रही है, तो this is called rectification of name. परंतु अगर मान लीजिए रजिस्टर, परंतु मान लीजिए कंपनी का नाम एग्जिस्टिंग कंपनी से मिलता जुलता है, ये कारण ही नहीं है, कंपनी वैसे ही अपनी इच्छा से अपना नाम चेंज करने जा रही है, तो वो चेंज ऑफ नेम है। तो अभी तक हमने जितने भी प्रावधान पढ़े वो चेंज ऑफ नेम के पढ़े, परंतु अब जो हम प्रावधान पढ़ने जा रहे हैं वो रेक्टिफिकेशन ऑफ नेम से रिलेटेड है। सेक्शन 16 रेक्टिफिकेशन की बात करता है, कहता है अगर कंपनी गलती से किसी ऐसे नाम से इनकॉर्पोरेट हो गई है जो किसी एग्जिस्टिंग कंपनी के नाम से मिलता जुलता है, अगर कंपनी भूलवश किसी ऐसे नाम से इनकॉर्पोरेट हो गई है जो कंपनी जो किसी एग्जिस्टिंग नाम से मिलता जुलता है, तो फिर क्या होगा, कंपनी तुम्हें क्या करना पड़ेगा इस केस में? तुम्हें नहीं, अगर मान लीजिए तुम्हारे नाम से कोई कंप्लेन फाइल करता है, अगर मान लीजिए for example Tata chemical limited, मैंने खोल लिया टाटा पेट्रोकेमिकल लिमिटेड, तो क्या होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास टाटा केमिकल जा सकती है और जिसके बाद सेंट्रल गवर्नमेंट मुझे डायरेक्शन इशू कर सकती है कि पोपली साहब अपना नाम चेंज करो, और कंपनी को इस केस में अपना नाम चेंज करना पड़ेगा। The answer is yes. अगर कंपनी का नाम या कंपनी का रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क किसी एग्जिस्टिंग कंपनी से मिलता जुलता है तो कंपनी को यह चेंज करना पड़ेगा। यस, कैसे करना पड़ेगा? इसके लिए ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास होगा, और क्योंकि नाम में ऑल्ट्रेशन हो रहा है इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन भी चाहिए होगी कि कहीं आप नया नाम किसी और तीसरी कंपनी से मिलता जुलता ना रख लो, तो इसलिए सेंट्रल गवर्नमेंट की परमिशन भी चाहिए होगी। फिर कहता है टाइम लिमिट फॉर रेक्टिफिकेशन। हाँ जी, रेक्टिफिकेशन कितने दिन के अंदर हो जानी चाहिए, रेक्टिफिकेशन कितने दिन के अंदर हो जानी चाहिए? देखो जी, एक चीज तो मैंने बताई सबसे ऊपर अभी बताई थी कि जब भी कंपनी का नाम किसी एग्जिस्टिंग कंपनी के नाम से मिलता जुलता होगा तो 3 महीने के अंदर अंदर कंपनी अपना नाम चेंज करना पड़ेगा।
ठीक है, दूसरा, अगर कंपनी का नाम किसी एग्जिस्टिंग रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क से मिलता हो, जुलता होगा तो ये जो रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क ओनर है ये एप्लीकेशन फाइल कर सकता है कंपनी का नाम चेंज करवाने के लिए तीन साल के अंदर। और अगर मान लीजिए सेंट्रल गवर्नमेंट को लगता है कि हाँ रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क मिलता जुलता है, तो सेंट्रल गवर्नमेंट कह सकती है कि रेक्टिफिकेशन किया जाए। और रेक्टिफिकेशन कितने महीने में किया जाएगा? छह महीने के अंदर by passing an ordinary resolution. तो ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास किया जाएगा छह महीने के अंदर, ध्यान रखना। अब ले दे के क्रक्स क्या रहा, अगर कंपनी का नाम मिलता जुलता है तो तीन महीने के अंदर, और रजिस्टर्ड ट्रेडमार्क मिलता जुलता है तो छह महीने के अंदर। क्लियर हो गई इतनी बात? पुरुषोत्तम गुप्ता कहते हैं कि पूरा लॉ पढ़ लिया पर यह समझ नहीं आया कि आरओसी कौन है, ये कोई बिल्डिंग का नाम है या आदमी है, इंसान है, रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी। हर स्टेट का अलग अलग होता है। बिल्डिंग है, बिल्डिंग बिल्डिंग के अंदर तुम कागज छोड़ के आओगे, नालायक कोई आदमी होगा ना, कोई पोस्ट है ना सरकारी। चलिए फिर आगे क्या कहता है, कहता है पंद्रह दिन के अंदर अंदर from passing of a special of this resolution rectification के लिए उसकी एक कॉपी जो है आरओसी के पास फाइल की जाएगी along with the copy of the central government. Central government का ऑर्डर की भी कॉपी है ना, क्योंकि सेंट्रल गवर्नमेंट का ऑर्डर पास हुआ रेक्टिफिकेशन के लिए। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की जो कॉपी की ऑर्डर, जो ऑर्डर है, सेंट्रल गवर्नमेंट का जो ऑर्डर है shall also be filed within three month of the order. तीन महीने के अंदर अंदर भी फाइल कर सकते हो या फिर ओआर के अंदर, ओआर के साथ भी पास कर, कर सकते हो, ठीक है। Third, on such communication ROC एक fresh certificate of incorporation issue करेगा और कंपनी का जो नया नाम है वो किस दिन से इफेक्टिव होगा, जब ये कंपनी को सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन आ जाएगा। जिस दिन ये सर्टिफिकेट ऑफ इनकॉर्पोरेशन सर्टिफिकेट आ जाएगा, फ्रेश सर्टिफिकेट, उसी दिन से कंपनी का नया नाम इफेक्टिव होगा, ठीक है। चलिए, क्या तीन साल के बाद भी कंपनी का नाम रेक्टिफाई करवाया जा सकता है? नहीं, कंपनी खुद चाहे तो कर सकती है, बट कोई कंप्लेन फाइल करके नहीं करवा सकता। चलिए, आज की क्लास बस यहीं तक है। आज की क्लास आज थोड़ी छोटी थी, आज बस यहीं तक है। अगली इसकी रिवीजन क्लास जो होगी वो होगी वेडनेसडे को, जब वेडनेसडे को पूरा मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन खत्म हो जाएगा। वेडनेसडे को इसकी लास्ट क्लास होगी मेमोरेंडम ऑफ एसोसिएशन के रिवीजन की, तो सेकंड पार्ट उसका वेडनेसडे आएगा, ठीक है। Thank you, thanks a lot. Monday को कल यानी कि नौ बजे क्वेरी सेशन होगा इंटर वालों का, तो जो भी क्वेरी हो आपकी वो आप क्वेरी लेकर जूम कॉल पे मेरे साथ कल आ सकते हैं मंडे को। Thank you, bye bye.